हेलो स्टूडेंट्स, कैपिटल गेन की लर्निंग में अभी तक आपने जो सीखा है बहुत अच्छे से सीखा है, बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो, समझ रहे हो, आगे बढ़ रहे हो, बहुत अच्छी बात है। इसी तरीके से करते चलो, ठीक है। कोई नहीं रोक सकता आपको INCOME TAX में अच्छे नंबर लाने से, कोई नहीं रोक सकता आपको अच्छे तरीके से चीज़ों को समझने से। ये प्रैक्टिकल लर्निंग है। INCOME TAX में आप जो भी पढ़ते हो, क्योंकि आपकी प्रैक्टिकल लाइफ से जुड़ा हुआ है, ऐसे एग्जाम्पल्स इसके अंदर होते हैं जो कि डे टू डे लाइफ में आप करते हैं। ये जो चीज़ें हैं ये हमारे सब्जेक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाती हैं, इसलिए जुड़े रहिए बातों से। तो यहाँ पर कैपिटल गेन में हमने अभी पहले पार्ट में सीखा कि साहब शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन क्या होता है, फिर सीखा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन क्या होता है, फिर सीखा कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में हम लोग indexed cost of acquisition, index cost of improvement कैसे निकालते हैं। नहीं सीखा किसी ने, कोई पहली बार देख रहा है तो प्रीसीडिंग लेक्चर्स में ज़रूर देख लो, सीख लो, बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। फिर जिसके बाद हमने सीखा था कि बोनस शेयर्स, राइट शेयर्स वगैरह को अगर हम प्रीवियस ईयर में ट्रांसफ़र करते हैं तो किस तरीके से हमारे कैपिटल गेन की कैलकुलेशन होती है। अब बात है कि जो हमारा फॉर्मेट हमने आपको लिखवाया था लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का, उसमें सबसे पहली बात क्या थी कि जो ट्रांसफ़र प्राइस था, मतलब जितने में आपने प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र किया उसमें से सेलिंग एक्सपेंस हम लेस करते थे, तो हमारा आता था net transfer price, right. I repeat, transfer price हम लिखते थे कि हमने इतने में प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र किया, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की बात कर रहा हूँ, और इसमें से हम लेस कर देते थे जो भी हमारे सेल के खर्चे होते थे, सेलिंग एक्सपेंस। फिर इसके बाद जो आता था उसमें से हम लेस कर देते थे इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को और इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट को, और इन दोनों को लेस करने के बाद जो आता था वो हमारा कहलाता था ग्रॉस कैपिटल गेन। फिर इसके बाद मैंने आपको बताया था कि कुछ एग्जेम्पशंस हम घटाते हैं। अगर आपने कुछ पेमेंट्स इस तरीके के किए हैं जो as per INCOME TAX act हैं, हमारे INCOME TAX के प्रोविजंस के हिसाब से हैं, तो उनको हम घटाते हैं। फिर हमारा टैक्सेबल पार्ट हम फाइंड करते हैं, टैक्सेबल कैपिटल गेन पे तब पहुंचते हैं हम, राइट। तो आज जो बारी है वो इन एग्जेम्पशंस को सीखने की शुरुआत की है। क्लियर? इन एग्जेम्पशंस को सीखने की शुरुआत की है। सबसे पहली चीज़ जो हम सीखते हैं वो है EXEMPTION 54, राइट। तो EXEMPTION अगर 54 के बारे में आपको समझना है तो कुछ बेसिक चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी कि ये EXEMPTION 54 होती क्या है और कौन से वाले कैपिटल एसेट के ट्रांसफ़र पे होती है, इसको इस EXEMPTION से हमारा क्या फ़ायदा होता है और क्या कंडीशंस इनके अंदर होती हैं जो इसको, अ, फुलफिल करने के लिए ज़रूरी होती हैं। अगर मुझे बात करनी है पर्टिकुलरली EXEMPTION 54 की, तो नंबर वन बात कि ये RESIDENTIAL HOUSE से रिलेटेड है।
RESIDENTIAL HOUSE को बेचने पर कोई भी लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN आपको हुआ है प्रीवियस ईयर में, दोबारा सुनिए, RESIDENTIAL HOUSE को ट्रांसफर करने पर कोई भी लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN आपको हुआ है प्रीवियस ईयर में, clear? Long term CAPITAL GAIN कैसे होता है साहब? 24 महीने से ज़्यादा रखकर प्रॉपर्टी आपने प्रीवियस ईयर में सेल कर दी तो वो लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN की कैटेगरी में आती है, जानते हैं आप। लैंड या बिल्डिंग या फिर लैंड एंड बिल्डिंग, 24 महीने से ज़्यादा रखकर बेची, लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN हो गया। और share debenture mutual fund security के लिए 12 महीने का टाइम है, उससे ज़्यादा रखकर बेची, लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN हो गया। इसके अलावा आपका जो है अदर एसेट्स के लिए 36 महीने का टाइम है। अनसिक्योर्ड सिक्योरिटी है उसके लिए भी आपका 24 महीने का टाइम है। अनलिस्टेड, अनलिस्टेड सिक्योरिटी जो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड नहीं है, शेयर्स वगैरह। तो हम बात कहाँ पे कर रहे हैं? लैंड, बिल्डिंग और एंड लैंड एंड बिल्डिंग। तो RESIDENTIAL HOUSE land and building के अंदर आ जाएगा आपका। तो पहली बात, कोई भी RESIDENTIAL HOUSE है उसको आपने प्रीवियस ईयर में बेचा है, बेचने पर आपको कोई लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN हुआ है तो ये EXEMPTION आपके लिए अवेलेबल है। RESIDENTIAL HOUSE ट्रांसफर करने पर कोई भी लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN आपको हुआ तो ये EXEMPTION आपके लिए अवेलेबल है। और ये EXEMPTION केवल दो लोगों को मिलती है। पहला, या तो वो इंडिविजुअल या फिर उसके साथ कोई वो हो एच यू एफ। ऑप्शनल लगा देता हूँ, इंडिविजुअल को भी मिल जाती है और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली पर्सन को भी मिल जाती है। क्लियर? अब करना क्या है, सिंपल से, अ, दो काम करने हैं अगर ये EXEMPTION आपको लेनी है। आपने सुना होगा कि आप जैसे कोई मकान अपना बेच देते हो और, अ, वहाँ पर कोई CAPITAL GAIN जनरेट हो जाता है, तो आपने सीए से सलाह लेते हो कि साहब बताओ कि टैक्स तो नहीं लग जाएगा, तो वो तुरंत कुछ आपको एडवाइसेस देते हैं। उन एडवाइसेस में से ही एक एडवाइस सेक्शन 54 की है, राइट। उसमें क्या होता है कि आपको दूसरा मकान खरीदने या बनवाने की सलाह दी जाती है, राइट। अगर आपने RESIDENTIAL HOUSE प्रीवियस ईयर में सेल किया है जिससे आपको कोई लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN हुआ है, तो आपको ये सलाह दी जाती है कि दूसरा हाउस या तो आप खरीद लें या फिर बनवा लें। अब उसमें साहब खरीदने बनवाने के लिए क्या होता है, ऐसे बस खरीद लो बनवा लो नहीं होता है, एक टाइम पीरियड होता है जिसके अंदर ये काम करना होता है, ठीक है। तो देखिए कंडीशन 3 में ट्रांसफ़र की डेट लिख देता हूं मैं, ट्रांसफ़र की डेट से पहले के एक साल के अंदर अंदर या बाद के 2 साल के अंदर अंदर, राइट। अगर दूसरा RESIDENTIAL HOUSE खरीदना है तो जिस डेट में आपने प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करी है उसके पहले के 1 साल के अंदर अंदर या बाद के 2 साल के अंदर अंदर दूसरा RESIDENTIAL HOUSE आपको खरीदना है, ठीक है, और अगर कंस्ट्रक्शन कराना है तो ट्रांसफर की डेट के बाद के तीन साल के अंदर अंदर कंस्ट्रक्शन कराना है। क्लियर? इसके लिए लाइन हमारे जो रूल में दे रखी है, he has purchased within one year before और two years after the date of transfer, और he has constructed the new house within three years after the date of transfer. The date of transfer leads an important role here in, right? So that is very important to understand. इसके अलावा और भी थोड़ी बात सुन लें, जो भी नया मकान आप खरीदोगे या बनवाओगे तीन साल तक बेचना नहीं है। बेच दोगे तो जो भी EXEMPTION मिली आपको कैंसिल हो जाएगी, टैक्स लग जाएगा जितनी बचत की पूरे पे। क्लियर? और सुनो, अब एक पॉइंट और आके अटकता है, राइट, कि साहब ये तो एक साल पहले खरीदना हो या फिर बाद के दो साल में ख़रीदा हो या बाद के तीन साल में ख़रीदा हो, मैंने बेचा तो अभी है, मैं मान लेता हूँ ये डेट कौन सी है, मान लो ये तीस जून दो हज़ार उन्नीस है, राइट, और मेरा रिटर्न कब भरा जाना है, इस साल के एंड में भरा जाना है, right, most to most thirty first March two thousand twenty, और मैं टाइम कितना दे रहा हूँ आपको, बात के दो साल के अंदर, बात के तीन साल के अंदर अंदर। तो ये स्टिपुलेटेड टाइम के अंदर आप काम कर लो, उसके लिए तो फिर इंतजार करना पड़ेगा उतने टाइम का। आप ऐसा थोड़ी ना करोगे कि गए और तुरंत खरीद लिया। जब इतना सारा टाइम मिला है तो आप डिसीजन का पूरा एडवांटेज लोगे ना, रिलैक्स होकर ढूंढोगे ना प्रॉपर्टी, ज़बरदस्ती में जल्दी में नहीं खरीदोगे ना। तो ठीक है, INCOME TAX DEPARTMENT को आपने ये एक्सक्यूज़ दिया, लेकिन ये एक्सक्यूज़ देने से ऐसा नहीं होगा कि आपका टैक्स मतलब आपको छूट मिल जाएगी। आपको उन्होंने तरीका बताया है, चलिए आप ये करना चाहते हैं कोई बात नहीं, बस आपके पास जो सेल करके पैसा आया है उसको आप एक अकाउंट में जमा कर दें। कहाँ? एक अकाउंट नेशनलाइज्ड बैंक में सेंट्रल गवर्नमेंट ने इंडिकेट किया हुआ है। वो account capital gain account scheme 1988 के अंतर्गत खोला जाता है, जिसमें जो भी पैसा आपके RESIDENTIAL HOUSE को सेल करके आपके पास आया है वो आपको जमा करना होता है, और उस पैसे को जमा करने पर प्रीवियस ईयर में आपको जो भी कैपिटल गेन बन रहा था लॉन्ग टर्म, उसकी EXEMPTION मिल जाती है, उस पर टैक्स नहीं लगता है। क्लियर? लेकिन शर्त यह है कि जो भी पैसा आपने कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा किया उसको आपको इस बताए गए टाइम पर उसमें से निकाल कर दूसरी प्रॉपर्टी खरीदने या बनवाने में खर्च करना है। टाइम निकल गया, नहीं किया खर्च, या फिर पैसा निकाल लिया, नहीं किया यूज इस काम के लिए, EXEMPTION कैंसिल, जो भी टैक्स बचा था वो EXEMPTION कैंसिल, दोबारा टैक्सेबल हो जाएगा आपका वो अमाउंट। ठीक है। अच्छा चलो ये बातें पूरी हो गई। एक बात आती है लिमिट की कि कितनी EXEMPTION मिलेगी।
EXEMPTION लिमिट में सिंपल सा केवल एक क्लॉज आप समझ लें, अगर आपका इन्वेस्टमेंट जो भी नए मकान को खरीदने या बनवाने में आपने किया है वो अमाउंट आपके लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के अमाउंट से ज़्यादा है। I am repeating this, listen attentively. Number one, जो भी आपका इन्वेस्टमेंट आपने नए मकान को खरीदने या बनवाने में किया है वो अमाउंट अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के अमाउंट से ज़्यादा है, मतलब investment long term capital gain के अमाउंट से ज़्यादा है, तो पूरा कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट हो गया। अगर investment long term capital gain के अमाउंट से कम है तो जितने का इन्वेस्टमेंट किया है उतने की EXEMPTION मिल जाएगी। एग्जाम्पल से भी इस बात को समझो। मान लो दस लाख रुपए का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, बारह लाख रुपए का नया मकान खरीदा आपने, तो पूरा दस लाख रुपए का कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट हो गया लॉन्ग टर्म। दूसरी कंडीशन, दस लाख रुपए का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, आपने आठ लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया नए मकान को खरीदने या बनवाने में, तो आपकी EXEMPTION आठ लाख रुपए की होगी, बचे हुए दो लाख आपके लिए टैक्सेबल हो जाएँगे साहब, टैक्सेबल हो जाएँगे साहब। ध्यान दीजिए, समझिए, ठीक है। अभी देखिए ये एक ब्यूटीफुल सा सवाल लिखा हुआ है, इसको कैसे अप्लाई करेंगे इस पूरी बात को पूरा करने के लिए जस्टिफाई, ध्यान से सवाल को देखेंगे आप सब लोग। प्रीवियस ईयर एसएससी का एंड होता है इकतीस मार्च 2020, वेरी गुड, प्रीवियस ईयर 1920। आगे देखिए, compute his capital gain under the following circumstances. देखिए उसने एक रेंटल RESIDENTIAL HOUSE उन्नीस सौ इक्यानवे में खरीदा था दो लाख रुपए का, मतलब बिफोर अप्रैल वन टू थाउजेंड वन में खरीदा है। बिफोर अप्रैल वन टू थाउजेंड वन में खरीदते हैं तो फिर उसकी एक्चुअल कॉस्ट जो भी होती है दो लाख रुपए, उसको कंपेयर करना होता है उसकी फेयर मार्केट वैल्यू से, जो एक अप्रैल दो हज़ार एक को होगी। वो आगे सवाल पढ़ेंगे तो मिलेगी। इसमें लिखा है उसने इस मकान को बेचा कब, अक्टूबर 2019 में। अक्टूबर 2019 आता है कब, प्रीवियस ईयर 19-20 में। प्रीवियस ईयर 19-20 के लिए असेसमेंट ईयर होता है कब, 2020-2021 में। हमें कौन सा असेसमेंट ईयर का सवाल सोल्व करना है, 2020-2021 का। ध्यान से इस बात को समझिए, सुनिए, सीखिए। तो अक्टूबर 2019 हमारा प्रीवियस ईयर है, असेसमेंट ईयर 2021। तो मैं इसके लिए ये प्रोग्राम यहाँ पे कर देता हूँ साहब, असेसमेंट ईयर 2020 से 21 कब बेचा, अक्टूबर 2019, 22 लाख रुपए। तो ट्रांसफर प्राइस लिख देता हूँ 22 लाख रुपए, शॉर्ट में लिखूंगा, चलिए कोशिश करेंगे पूरा लिखने की। 22 लाख रुपए का ट्रांसफर प्राइस लिख दिया मैंने। अच्छा, फेयर मार्केट वैल्यू इसकी 3 लाख रुपए है, 3 लाख रुपए की फेयर मार्केट वैल्यू। कब, अच्छा ये ट्रांसफर की डेट इंपॉर्टेंट है, कब बेचा इसने स्टूडेंट्स, अक्टूबर 2019। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ अक्टूबर 2019, क्योंकि इसी के हिसाब से तो EXEMPTION कैलकुलेट करेंगे ना। तो अक्टूबर 2019 में बेचा था, ट्रांसफर किया था, कितने का, 22 लाख का लिख दिया मैंने। फेयर मार्केट वैल्यू 1 अप्रैल 2001 को 3 लाख रुपए की थी, 3 लाख रुपए की fair market value. Actual cost याद है आपको, दो लाख रुपए की थी। तो इन दोनों में ज़्यादा क्या हुआ? तीन लाख रुपए ना। इसको कैसे डिवाइड करना है मुझे ज़्यादा को? हंड्रेड से। बेचा कब मैंने?
Previous year
प्रीवियस ईयर में उन्नीस बीस में। तो प्रीवियस ईयर का इंडेक्स 289।
two eighty nine
ये क्या निकाल रहा हूँ मैं?
cost of
Index cost of acquisition, actual cost और फेयर मार्केट वैल्यू दोनों में जो ज़्यादा है, दो लाख और तीन लाख दोनों में ज़्यादा कितना है? तीन लाख। तो तीन लाख को सौ से डिवाइड करो, दो लाख दो सौ नवासी से मल्टीप्लाई करो, कितना आ गया?
eight lakh eight lakh sixty seven thousand.
Eight lakh sixty seven thousand, is it? अभी देखिए, इज इट ओके? तो अभी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ eight lakh sixty seven thousand, ये मेरा क्या आ गया? इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। आगे बढ़ता हूँ। अब उसने क्या किया, एक नया मकान खरीदा इकतीस दिसंबर 2019 को दस लाख पचास हजार का। कब खरीदा? इकतीस दिसंबर 2019। तो तुरंत आपको एक बात समझना है, दिमाग लगाना है ढंग से, कि जो नया मकान उसने खरीदा है वो इकतीस दिसंबर 2019 को खरीदा है, वो इकतीस दिसंबर 2019 इस ट्रांसफर की डेट से पहले के एक साल के अंदर आ रही है या बाद के दो साल के अंदर आ रही है? बाद के दो साल के अंदर आ रही है। इकतीस दिसंबर उन्नीस बाद के दो साल के अंदर आ गई, तो ये सपोर्ट कर रही है स्टेटमेंट को, बाद के दो साल के अंदर आनी चाहिए। तो ये EXEMPTION इसको मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? अच्छा एक बात बताइए, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के केस में, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के केस में मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए EXEMPTION? मिलनी चाहिए। रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी ट्रांसफर करिए, मिलनी चाहिए ना EXEMPTION, ठीक है। ये बात है दिमाग में रख लो। RESIDENTIAL HOUSE होना चाहिए, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होना चाहिए, within the stipulated time investment house को खरीदने में होना चाहिए, ठीक है। तो ये मैं लेस कर रहा हूँ, मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आ गया कितना?
Thirteen lakh thirty three thousand.
Thirteen lakh thirty three thousand. अभी ये एलिजिबल हो गया EXEMPTION अंडर सेक्शन 54 के लिए, और इसका इन्वेस्टमेंट कितने रुपए का था?
Ten lakh
दस लाख पचास हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट किया है। तो इस इन्वेस्टमेंट को कंपेयर करो, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट दस लाख पचास हज़ार और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना है आपका? Thirteen lakh thirty three thousand. Is that okay? Long term capital gain ज़्यादा है, इन्वेस्टमेंट कम है, तो पूरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट नहीं हो सकता। जितना आपका इन्वेस्टमेंट है उतना एग्जेम्प्ट हो जाएगा। कितना? दस लाख बचा हुआ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आपका टैक्सेबल हो जाएगा। कितना बचेगा वो?
two lakh eighty three thousand.
Two lakh eighty three thousand. ये हमारा टैक्सेबल हो गया, ठीक है। आगे सुनिए, पॉइंट नंबर सेकंड क्या कह रहा है। उसने एक RESIDENTIAL HOUSE खरीदा था 25 फरवरी 2020 को सॉरी बेचा था। कब बेचा? 25 फरवरी 2020 को। अब ये मेरे को यहाँ से इसको हटाना पड़ेगा, ये सवाल अलग है, राइट। तो ये मैं यहाँ से हटा देता हूँ। 25 फरवरी 2020 को एक RESIDENTIAL HOUSE बेचा उसने। कितने का बेचा? 25 फरवरी 2020 काय में आ रही है। अब मैं ये बी पॉइंट सोल्व कर रहा हूँ, ये पॉइंट खत्म हो गई बात। प्रीवियस ईयर में आ रही है 19-20 में। कितने का बेचा? 2.5 सी आर का। 2.5 C R, right, 2 crore 50 lakh, is that okay? अब इसके बाद देखिए उसने परचेस किया था 3-4 में, 3-4 में परचेस किया था 35 लाख रुपए में। कितने का? तो 35 लाख रुपए में परचेस कर रहे हो आप 2003-2004 में, तो आफ्टर अप्रैल 1 2001 हो गया। तो इसका 3-4 का इंडेक्स देखो कितना है,
एक सौ नौ। एक सौ नौ।
3-4 का है 109। कितना है? 109। अब मैं उसी इससे तो डिवाइड करूंगा, जिस ईयर में मैंने इसको खरीदा है उसी ईयर के इंडेक्स से डिवाइड करूंगा और उसी ईयर के इंडेक्स से मल्टीप्लाई करूंगा जिस ईयर में मैंने इसको बेचा है। वो मेरे को सवाल को पढ़ने में मालूम पड़ेगा कब बेचा है। ठीक है जी, आगे देख रहा हूँ मैं। उसके पास दूसरा कोई मकान नहीं था उस टाइम पर। फेयर मार्केट वैल्यू अप्रैल 2001 को। फेयर मार्केट वैल्यू का यहाँ पर कोई रेलेवेंस इसलिए नहीं है क्योंकि ये मकान खरीदा आपने 1 अप्रैल 2001 के बाद है। अगर बाद में खरीदा तो फेयर मार्केट वैल्यू का क्या मतलब है, पहले खरीदा होता है तो उसको कंपेयर करना होता है फेयर मार्केट वैल्यू से, दोनों में जो ज़्यादा होता है वो लेते हैं हम। ठीक है, तो इसका कोई मतलब नहीं है। अब आगे देखो, फिर इसके बाद में लिखा है कि उसने नया हाउस खरीदा जुलाई 2019। तो ये मैं, अ, जरा ट्रांसफ़र की डेट चेंज करूं। ट्रांसफ़र की डेट क्या है स्टूडेंट्स? फरवरी 2020। हाँ, फरवरी 2020, 25 फरवरी 2020, ऐसे ही है ना। और नया मकान कब खरीद रहा हूं मैं? जुलाई
दो हज़ार उन्नीस।
2019 में। तो जुलाई 2019 तो इससे पहले आ रहा है, जुलाई 2019 में जो नया मकान खरीदा है वो कितने का खरीदा है? 80 लाख रुपए का। कितने का खरीदा है?
अस्सी।
80 लाख रुपए का। ठीक है, अब देखते हैं क्या बनती है कहानी यहाँ पर। ट्रांसफर की डेट क्या है? 25 फरवरी 2020। ठीक है, और दूसरा मकान EXEMPTION के लिए कब खरीदा? 80 लाख रुपए का, जुलाई 2019। तो ट्रांसफर की डेट के पहले के एक साल के अंदर अंदर आ रहा है, वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो देखो ट्रांसफर किया कितने में? 2.5 करोड़ में। आगे पढ़ता हूं मैं।
And deposit.
ट्रांसफर किया उसने कब? अ, 2.5 करोड़ में।
Sir सबसे ऊपर फरवरी।
हाँ, तो प्रीवियस ईयर में ट्रांसफर कर दिया, तो प्रीवियस ईयर के इंडेक्स से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ मैं यहाँ पे। तो मेरा इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना आ जाएगा?
बानवे लाख।
Nine two seven eight.
Eight one seven.
अभी मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना आ जाएगा? इसने कोई सेलिंग एक्सपेंस तो कोई किए नहीं है, बताइए लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना आ जाएगा?
एक करोड़ सत्तावन लाख बीस हज़ार एक सौ तिरासी।
One eighty three.
ठीक है, अभी ये मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आ रहा है और मेरा जो इन्वेस्टमेंट है वो 80 लाख रुपए का है, जो इस लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से कम है। ठीक है, तो मेरा जितना इन्वेस्टमेंट है उतने का मुझे EXEMPTION यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है जी, 80 लाख रुपए। ध्यान दीजिए जरा, बात खत्म नहीं हुई है, शुरू हुई है, आगे और समझ लो जरा क्या लिखा हुआ है। और 20 लाख रुपए इन्होंने कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम के अंतर्गत जमा करा दिए। कराने थे ना बचाने के लिए, कितने बचाने थे भाई? 80 लाख रुपए घटा दो,
सतहत्तर लाख
77 लाख रुपए का करीब टैक्स बन जाता, कैपिटल गेन हो जाता लॉन्ग टर्म टैक्सेबल। उसको बचाना है तो कम से कम उतना आप जमा करा दो, काहे में? कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में। आप पूरे 77 तो जमा करा नहीं पा रहे हो, तो आपने कितने कराए? 20 लाख रुपए। तो मैं उतने तो बचा दूं आपके, ठीक है ना, उतने पे तो कैपिटल गेन बच जाएगा ना। तो ये टोटल 1 करोड़ पे बच गया, तो बचा हुआ 57 लाख, ये पूरे 1 करोड़ लेस कर दूं, कितना टैक्सेबल हो गया? 57 lakh twenty thousand one hundred and eighty three, इतना टैक्सेबल हो गया।
fifty seven lakh twenty thousand one eighty three.
ठीक है जी। अच्छा, अब आगे देख लेता हूं मैं। उसने एक RESIDENTIAL HOUSE खरीद लिया, आ, कब खरीदा है?
मार्च दो हज़ार बीस।
मार्च 2020 में 16 लाख रुपए का। अनदर RESIDENTIAL HOUSE, दूसरा और RESIDENTIAL HOUSE खरीद लिया, तो दो खरीद सकते हैं शायद, इसका भी मिल जाना चाहिए इसे डिडक्शन। इसमें क्या लिखा हुआ है? Within the prescribed time he purchase another RESIDENTIAL HOUSE in March 2020। तो मार्च 2020 कब आ रही है? ट्रांसफर की डेट के बाद आ रही है, तो 16 लाख रुपए का और EXEMPTION मिल जाएगा।
यस सर।
दिया है कि नहीं दिया है?
यस।
16 लाख रुपए का और EXEMPTION मिल जाएगा, तो 16 लाख रुपए और लेस कर दो इसमें से,
माइनस
इकतालीस लाख बीस हज़ार।
तो 16 लाख रुपए भी लेस कर दो, तो 1 करोड़ 16 लाख रुपए का EXEMPTION मिल गया।
सोलह लाख।
अब टैक्सेबल अमाउंट रिड्यूस होके कितना हो गया?
इकतालीस लाख बीस हज़ार एक सौ तिरासी।
इकतालीस लाख बीस हज़ार एक सौ तिरासी।
इकतालीस लाख बीस हजार एक सौ तिरासी।
एक सौ तिरासी।
I hope you get that clear. Actual में अब करंट असेसमेंट ईयर से दो मकानों को खरीदने की EXEMPTION आपको मिलने लगी है, इसलिए मैंने दोनों मकान जो आपने खरीदे, जो विद इन द टाइम आ रहे थे, इसलिए मैंने दोनों की EXEMPTION अब आपको दे दी है। पहले मैंने 80 लाख की भी दे दी, फिर ये दूसरे वाले मकान की भी दे दी, ठीक है, 16 लाख की। तो ये मेरा यहाँ पर ख़त्म हो गया पॉइंट, ठीक है। अब पॉइंट एग्जाम पॉइंट नंबर सी, उसके बाद दो मकान पहले से हैं। I hope you can try that, right, I hope you can try that. मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ वैसे ही। तो उसके पास दो मकान हैं और इनमें से एक लखनऊ में है। लखनऊ कहाँ पे? इंडिया में, राइट। और ये इसने बेचा कब? अप्रैल 20 2019 में। अप्रैल 20 2019 मतलब प्रीवियस ईयर में बेचा। कितने में बेचा? 26 लाख रुपए में, राइट। कितने में बेचा? 26 लाख रुपए में। चलिए वो यहाँ करते हैं इसको। कितने में बेचा?
छब्बीस लाख रुपए में। जितनी देर में सोचेंगे उतनी में तो हो जाएगा। छब्बीस लाख रुपए, छब्बीस लाख रुपए में सेल किया। और उसने दूसरा, उसने ये मकान खरीदा था 95 में तीन लाख रुपए का। तो बिफोर अप्रैल वन टू थाउजेंड वन है ना ये, तो एक्चुअल कॉस्ट और फेयर मार्केट वैल्यू दोनों में जो ज़्यादा होगा वो लिखना है मुझे। कितनी है? फिफ्टी, पाँच लाख साठ हज़ार रुपये की है, पाँच लाख साठ हज़ार।
पाँच लाख साठ हज़ार।
इन दोनों में ज़्यादा लेना है ना मुझे इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन के लिए, एक्चुअल कॉस्ट और फेयर मार्केट वैल्यू दोनों का ज़्यादा लेना है ना, तो ज़्यादा कितना है? Five lakh sixty thousand, hundred से डिवाइड करना है। बेचा कब मैंने? प्रीवियस ईयर में, ठीक है, टू एट्टी नाइन से मल्टीप्लाई करना है। कितनी आ गई इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन?
सोलह लाख अठारह हज़ार चार सौ।
सोलह लाख अठारह हज़ार चार सौ।
अठारह हज़ार चार सौ।
इसको लेस कर दो, कोई इम्प्रूवमेंट तो नहीं करा कोई इसने?
नौ लाख इक्यासी हज़ार। ना। नौ लाख इक्यासी हज़ार छः सौ।
नौ लाख इक्यासी हज़ार छः सौ, ठीक है। ये मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बन गया। मैं सवाल को आगे देख रहा हूँ, ध्यान से देखना। उसने इस मकान को तब खरीदा था तीन लाख रुपए का, फेयर मार्केट वैल्यू भी कंसीडर कर ली। उसने ढाई लाख रुपए, ढाई लाख रुपए विद इन द टाइम बैंक में जमा करा दिए, ठीक है, और मकान खरीद लिया नौ लाख का दिसंबर 2019 में।
बैंक से।
तो ट्रांसफर की डेट के बाद के तीन दो साल के अंदर अंदर खरीद लिया।
यस सर।
ट्रांसफर किया था कब? अप्रैल 10 2019 में, और खरीदा कब? आपका दिसंबर 2019 में। तो ट्रांसफर की डेट के बाद के दो साल के अंदर अंदर खरीद लिया कि नहीं खरीद लिया? ट्रांसफर की डेट के बाद के दो साल के अंदर अंदर खरीद लिया, तो ये EXEMPTION इसको मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए?
मिलेगा
नौ लाख रुपए की EXEMPTION इसको दे दो। बचा कितना जो टैक्सेबल हुआ?
इक्यासी हज़ार छः सौ।
Eighty one thousand six hundred. अब आगे पढ़ता हूं मैं। नया हाउस इन्होंने अगस्त 2020 में बेच दिया, ध्यान से सुनना, नया हाउस इन्होंने अगस्त 2020 में बेच दिया। अगस्त 2020 कौन से ईयर में आता है? बीस इक्कीस में।
बीस इक्कीस।
तो असेसमेंट ईयर उसका कौन सा बनता है? इक्कीस बाईस, इक्कीस बाईस।
बाईस।
नया हाउस उसने कितने में बेचा?
पंद्रह लाख पचास हज़ार।
पंद्रह लाख पचास हजार रुपए में। मैंने आपको एक बात बताई थी स्टार्टिंग में ही, जो भी नया मकान खरीदो या बनवाओ उसको आपको तीन साल तक रखना है, बेचना नहीं है। अगर बेच दोगे तो EXEMPTION कैंसिल हो जाएगी। EXEMPTION कैंसिल कैसे होती है सुन लो। जितने में बेचा उसमें से कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, पूरा का पूरा जो ट्रांसफर प्राइस है फिफ्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड वो आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा, राइट।
एक वर्ष
और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा ये, ठीक है। Is that okay? Within twenty four months ये वाली EXEMPTION आपकी कैंसिल हो जाएगी नौ लाख रुपए की। ये पूरा का पूरा आपका जो पंद्रह लाख पचास हज़ार रुपये पूरा का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। क्लियर? लेकिन कौन से असेसमेंट ईयर में? इक्कीस बाईस में। यही तो दिया होगा ना। लाओ बुक दिखाओ मुझे। ठीक है, अब जैसे मान लो EXEMPTION आपको दी उन्होंने कितने की? नौ लाख इक्यासी हज़ार छः सौ की।
छः सौ।
नौ लाख इक्यासी हज़ार छः सौ ही तो आ रहे हैं। छब्बीस लाख रुपए का हुआ, ये घटाया नौ लाख इक्यासी हज़ार छः सौ। इन्वेस्टमेंट कितना था नए मकान में?
सर मिलेगा नहीं ना क्योंकि तीन साल बाद में करा है ना तो हल्की साल वो खाली खाली हो जाएगा CAPITAL GAIN पे आपने बनाई थी।
हाँ, तो ये EXEMPTION कैंसिल हो जाएगी पूरी की पूरी।
हाँ EXEMPTION कैंसिल हो जाएगी।
EXEMPTION shall be cancelled.
ये ले लो।
Point क्या है, एक बार और रीड कर लेते हैं। उसके पास दो मकान हैं और उसने बेचा कब? अप्रैल दस दो हज़ार उन्नीस में। कितने का? छब्बीस लाख का। मकान उसने खरीदा था पचानवे में, कितने का? तीन लाख का। फेयर मार्केट वैल्यू ले ली हमने। ढाई लाख रुपए with in the time limit जमा करा दिए थे। ढाई लाख रुपए कंसीडर नहीं किए हमने। देखो नौ लाख रुपए का तो मकान खरीदा है और ढाई लाख रुपए कहाँ पे जमा कराए हैं? CAPITAL GAIN अकाउंट स्कीम में। तो टोटल जो इन्वेस्टमेंट हुआ उसका कितना हुआ? दस लाख पचास हज़ार रुपये का। इन्वेस्टमेंट कितना हुआ? दस लाख पचास हज़ार। वो investment long term CAPITAL GAIN से ज़्यादा है, तो पूरा का पूरा लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN यहाँ पर आपका एग्जेम्प्ट हो गया होगा, नौ लाख इक्यासी हज़ार छः सौ। ठीक है, पूरा का पूरा लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN आपका यहाँ पर एग्जेम्प्ट हो गया होगा। ये पॉइंट है ये, जब आपका investment long term CAPITAL GAIN से ज़्यादा है। और यहाँ पॉइंट क्या हुआ कि जब आपने बेच दिया उसको, राइट, विद इन थ्री इयर्स, तो फिर आपकी पूरी की पूरी EXEMPTION कैंसिल हो गई, पूरा ट्रांसफर प्राइस टैक्सेबल हो जाएगा। Clear? This is the point. Follow this. Thank you so much for now.